Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं 17.1.2 के अपडेट का iPhone 11 के ऊपर। ये अपडेट कैसा परफॉर्म कर रहा है, आपको ये अपडेट यहाँ पर कौन-कौन से इश्यूज़ क्रिएट करने वाला है आईफोन यूज़र्स के लिए जो कि iPhone 11 को यूज़ कर रहे हैं, इस वीडियो में हम कंप्लीट फुल रिव्यू के बारे में बात करेंगे। तो चलिए बात करते हैं गाइस आज के इस वीडियो में। सबसे पहले आप देख सकते हो मेरे पास जो करंटली iPhone 11 है उसका वेरिएंट है सिक्सटी फोर जी बी, तो इसमें से fifty three point nine G B use रखी है। इसका सिस्टम डेटा काफ़ी ज़्यादा ऑक्यूपाइड हो रखा है, twenty five point sixty six G B इसका सिस्टम डेटा ही ऑक्यूपाइड हो रखा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सिस्टम डेटा इकट्ठा हो रखा है। इसने ही सारी आईफोन की स्टोरेज कवर कर रखी है, आप देख सकते हो। अगर आपके पास भी है ये डिवाइस तो अगर आपको भी ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताना। तो आने वाली वीडियोस में आपको बताऊंगा कैसे आप इसे फ्री कर सकते हो। तो यहाँ पर इसमें कोई भी आपको सिस्टम बग देखने को नहीं मिलने वाला है कि कई आईफोन्स की जो स्टोरेज है वो कैलकुलेटिंग शो करता रहता है। इस अपडेट में ऐसा कुछ भी नहीं है। बात करते हैं इसके बैटरी बैकअप के बारे में, कैसा आपको बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी यहाँ पर शो नहीं कर रहा है, बट मैंने कंप्यूटर के साथ इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी जो है वो चेकआउट करी है तो मेरे को 88% देखने को मिली है। मतलब कि इसकी 1% बैटरी जो है वो ड्रॉप हुई है इस नए अपडेट में। तो 1% बैटरी ड्रॉप हुई है। अगर आपके बेस में कितनी परसेंट बैटरी ड्रॉप हुई है तो मेरे को आप बता सकते हो कमेंट्स में। तो आपको कुछ इस तरीके का बैटरी बैकअप देखने को मिल सकता है। जी जो बैटरी बैकअप होता है वो आपके यूसेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने डिवाइस को कैसा यूज़ करते हो। अगर आप काफ़ी ज़्यादा हैवी यूज़र हो अपने डिवाइस को लेकर तो शायद आपको बहुत ही कम बैटरी बैकअप देखने को मिल सकता है। अगर आपके पास कुछ ज़्यादा बैटरी हेल्थ वाला डिवाइस है तो उस कंडीशन के ऊपर जो है फंडा और काम करता है, आपको बढ़िया भी बैटरी बैकअप देखने को मिल सकता है। तो करंटली आप देख सकते हो मैंने लास्ट चार्ज इसे किया था वन आवर अगो 88% और अब आपको 84% देखने को मिल रहा है इसका बैटरी बैकअप। तो यहाँ पर 4% बैटरी ड्रॉप हुई है पूरे एक घंटे में। इसको मैंने नॉर्मल ही यूज़ किया है थोड़ा बहुत ही। तो बात करते हैं इसकी कनेक्टिविटी के बारे में। तो कोई भी आपको नेटवर्क्स के रिलेटेड इश्यूज़ देखने को नहीं मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसके जो नेटवर्क्स के बार्स हैं सिम कार्ड के, वो भी यहाँ पर तकरीबन फुल ही देखने को मिल रहे हैं। तो कोई भी कॉलिंग से रिलेटेड इशू नहीं है। अगर आपको अपने कॉलिंग के रिलेटेड इश्यूज़ को फिक्स करना है, अगर आपके कॉलिंग में बैकग्राउंड नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है तो आप इस फीचर को यूज़ कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर कोई भी रिसेंट फ़ोन कॉल को आपने अप्लाई करना है, जैसे कि इस फ़ोन कॉल को मैंने अप्लाई किया। अब आपको यहाँ पर सिंपली कंट्रोल सेंटर को इनेबल करना है और वॉइस आइसोलेशन के इस फीचर को ऑन कर देना है, जिसके साथ बैकग्राउंड की जो नॉइस है वो कम्प्लीटली रिमूव हो जाती है आपकी ओर से। अगर दूसरे पर्सन के पास भी ऐसा ही आईफोन है तो उसको भी इस फीचर को ज़रूर इनेबल करना चाहिए, जिसके साथ वॉइस कैंसलेशन आप ऑन कर सकते हो। नॉइस बिल्कुल भी नहीं आएगी, आसपास जितनी मर्जी गाड़ियाँ यहाँ पर हॉर्न चलाएँ, बस आपकी ही जो वॉइस है उस पर्सन को सुनाई देगी। अब बात करते हैं इसकी Performance के बारे में, एप्लीकेशंस को ओपन करने की स्पीड के बारे में। इसकी स्पीड जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, आप देख सकते हो मैंने कुछ शॉर्टकट्स भी यहाँ पर क्रिएट कर रखे हैं जो कि यहाँ पर डायरेक्टली मैं परफॉर्म कर सकता हूँ। अगर मेरे को एयर ड्रॉप को ऑन करना है तो मैं यहाँ से एयर ड्रॉप को डायरेक्टली एवरीवन के ऊपर सेटअप कर सकता हूँ। तो ओवरऑल एक्सपीरियंस जो है वो iPhone 11 का इस नए अपडेट के ऊपर काफ़ी बढ़िया चल रहा है। कोई भी आपको इश्यूज़ देखने को नहीं मिल रहे हैं। स्पेशली आईफोन 13 यूज़र्स जो हैं उनको बहुत से इश्यूज़ देखने को मिल रहे हैं। मेरे पास भी है आईफोन 13, आपने मेरी वीडियोस को वॉच किया होगा, उसमें मेरे को लॉक स्क्रीन से रिलेटेड इश्यूज़ देखने को मिलते हैं और साथ में जो रेस टू वेक का फीचर और टच टू वेक का फीचर है वो बिल्कुल भी एग्जैक्टली काम नहीं करता है। मेरे को दो या तीन बार इसको रीस्टार्ट करना पड़ता है अपने डिवाइस को, आईफोन 13 को, और तब जाकर उसकी ये जो इशू है वो फिक्स होता है। तो ये था कंप्लीट कंक्लूजन iPhone 11 का इस नए अपडेट के ऊपर। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं अगली वीडियो में। So guys thanks For Watching.